आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे टिप्स शेयर कर रही हूँ जो आपका काम तो आसान कर देगा ही, और अगर डे टू डे लाइफ में आप इन टिप्स को फॉलो करते हो जैसे मैं करती हूँ तो आपको काम करने में भी मज़ा आएगा। पसंद आती है आपको मेरी वीडियो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देर नहीं करते हैं, let's start. Hello friends and welcome back to my channel. चलिए कुछ नया सीखते हैं और आज के अमेजिंग टिप्स देख लेते हैं। आज की जो सबसे पहली टिप है वो बॉटल को लेकर है, चाहे वो प्लास्टिक की हो, इस तरह से फ्लास्क हो या कोई स्टील की बॉटल या मिट्टी की भी बॉटल, उसको आप इस ट्रिक से साफ़ कर सकते हैं। इसमें अंदर काफ़ी गंदापन आ जाता है, पीलापन आ जाता है, स्मेल भी आती है अगर चाय कॉफ़ी वगैरह फ्लास्क में भरते हो तो। उसके लिए आप क्या करें, टूथपेस्ट ले लें, कोई भी टूथपेस्ट, ऐसे नहीं कि रेड वाला ही लेना है, कोई भी टूथपेस्ट जो भी आप यूज़ कर रहे हो वो ले लें। इससे बहुत अच्छी तरह से साफ़ हो जाता है, वो भी बिना ब्रश के। साथ ही में हम डाल देंगे मूंग दाल। आप इसके बदले चना दाल डाल सकते हो, चावल डाल सकते हो, मूंग डाल सकते हो, कोई भी दाल ले लें। ये क्या करेगा, स्क्रबिंग का काम करेगा। तो आपको ब्रश की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा पानी डाल के बॉटल बंद करके इसको शेक कर ले इस तरह से। तो अंदर की जो वॉल्स होती है बॉटल की वो अच्छी तरह से स्क्रब होगी और जो गंदगी है, पीलापन था, वो सब निकल जाएगा। तो ये देखिए कितना अच्छा झाग हुआ है। अब थोड़ा सा यही सोल्यूशन मैं ले लेती हूँ बॉटल की कैप में और टूथब्रश से इसे साफ़ करेंगे। अंदर जो लाइंस होती है ना बॉटल को बंद करने वाली, वहाँ काफ़ी गंदगी भर जाती है, तो वहाँ आप ब्रश से ज़रूर साफ़ करें, वो भी रोज़, क्योंकि मुँह लगा के हम पानी पीते हैं तो वो काफ़ी गंदा हो जाता है और अनहाइजीनिक भी हो जाता है। तो इसको बाहर की साइड भी यही सोल्यूशन से मैं साफ़ कर लूँगी। तो जैसे मैंने कहा स्टील की बॉटल फ्लास्क भी आप इससे साफ़ कर सकते हैं, एकदम अच्छी तरह से आप इसे घिस लें और इसे साफ़ कर लें। अब यहाँ टू इन वन ट्रिक बता रही हूँ। तो ये जो सोल्यूशन है इससे आप आपका सिंक भी साफ़ कर लें। सिंक में भी देखिए हम बर्तन रखते हैं, कभी ऑयल वाला बर्तन आ जाता है क्योंकि जो सब्जी वाली होती है उसका पानी इसमें गिर जाता है, इसमें भी पीलापन आ जाता है, स्मेल आती है। तो ये सिंक भी इससे साफ़ हो जाएगा क्योंकि टूथपेस्ट सफ़ेदी देता है, जो ऑयल वाले स्टेन्स है वो निकल जाएंगे, स्मेल आएगी बहुत अच्छी, बदबू नहीं आएगी और बहुत ही अच्छी तरह से क्लीन हो जाता है सिंक। तो रोज़ ही जैसे बॉटल मेरे हस्बैंड भी लेके जाते हैं, बच्चे लेके जाते हैं, तो रोज़ ही मुझे इससे वॉश करना होता है, तो मैं यही ट्रिक फॉलो करके करती हूँ। मेरे पास कोई बॉटल धोने वाला ब्रश नहीं है फ्रेंड्स, मैं ये ट्रिक काफ़ी टाइम से फॉलो कर रही हूँ और मुझे रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिल रहे हैं। बिल्कुल अंदर स्मेल नहीं है, बॉटल में एकदम क्लीन हो जाता है। देखिए मेरे नीचे फिंगर्स भी दिख रहे हैं और टू इन वन काम है, मेरा सिंक भी साफ़ हो रहा है। तो लास्ट में सारा जब काम हो जाता है रात को, तब मैं बॉटल धो देती हूँ और बॉटल के साथ सिंक भी धो देती हूँ। तो इसी तरह से आप भी स्मार्ट बनिए, आपके पैसे की बचत होगी।
अलग से आपको कोई डिश वॉश या कुछ और करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एकदम चमचमाता रहेगा आपका सिंक भी और आपके बॉटल्स भी। तो यहाँ मैंने वॉश कर लिया है फ्रेंड्स, इसका ढक्कन वगैरह भी आप अच्छी तरह से वॉश कर लें। ये देखिए ब्रश लगा के ज़रूर साफ़ करें क्योंकि बॉटल पे जो नाम एनग्रेव्ड रहता है वहाँ पे भी काफ़ी धूल मिट्टी वगैरह भर जाती है, तो उसको भी आप साफ़ करें। रोज़ अगर आप साफ़ करेंगे तो ये गंदी होगी ही नहीं, एकदम क्लीन और हाइजीनिक रहेगी। और इस स्क्रबर पे भी काफ़ी अभी जो सोल्यूशन था वो लगा था, तो मैं इसे नल्स और टाइल वो सब कुछ साफ़ कर दूँगी। ऐसे नहीं कि सिर्फ किचन का, आप बाथरूम वगैरह का भी साफ़ कर सकते हैं, बट मैं किचन का रेगुलरली करती हूँ। रोज़ रात को जब मेरा पूरा काम हो जाता है तो ये पूरा एरिया मैं साफ़ करती हूँ ताकि यहाँ कोई फंगस वगैरह डेवलप ना हो जो अनहाइजेनिक होता है। तो अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है टूथपेस्ट से। वैसे भी स्टील बहुत अच्छी तरह से चमक जाते हैं, टाइल्स चमक जाते हैं। बहुत सारे टिप्स में मैंने शेयर किया था। देखिए कितनी अच्छी तरह से चमक चुका है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आपको अच्छा लगेगा नेक्स्ट डे जब आप किचन में आओगे, और इससे कॉकरोच वगैरह भी नहीं आते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ बॉटल वॉश कर ली, एकदम क्लीन हो चुका है। और ये जो यहाँ लाइंस थी वहाँ पे भी एकदम अच्छी तरह से क्लीन हो चुका है। पीलापन, बदबू और गंदगी सब खत्म हो जाएगी, वो भी बिना ब्रश के। कैसी लगी ये टिप ज़रूर कमेंट करिए। अगली जो टिप है वो स्पेस ऑर्गेनाइजेशन को लेकर है। ऐसे नहीं कि सिर्फ कुकिंग में या क्लीनिंग में ही आपको माहिर होना पड़ेगा, बट space management भी करना होगा। तो यहाँ मैंने सिंक के बाजू में ही इस तरह से बॉटल अरेंज की थी, बट मैं वर्टिकल स्पेस यूज़ नहीं कर पा रही थी। काफ़ी टाइम से मैं सोच रही थी यहाँ कुछ करना है, तो मैंने इस टाइप का स्टैंड मेरे पास ऑलरेडी था जो मैंने अपने कबर्ड में रखा था, वही मैं यहाँ लेके आई। बट इसमें भी दिक्कत हो रही थी कि बॉटल गिर जाती थी, एक उठाते थे तो दूसरी गिर जाती थी। सैटरडे संडे स्पेशली बच्चे स्कूल नहीं जाते थे तो खाली बॉटल अक्सर गिर जाती थी। बट ये स्टैंड मैंने रखा और इसके ऊपर इस टाइप का बास्केट रखा। ये बास्केट मैंने आइकिया से लिया था, अगर आपने आइकिया हॉल वीडियो देखा होगा। उसमें मैं डाल दूंगी फ्रेंड्स टिश्यू पेपर, या आप कोई कपड़ा डाल सकते हैं, कोई न्यूज़पेपर नीचे रख सकते हैं, ताकि हमारा जो बास्केट का बेस है वो ख़राब ना हो। इसमें बॉटल्स आ गई, ये अब गिरेगी नहीं, एक निकाला तब दूसरी भी गिरेगी नहीं। और साथ ही में मुझे थोड़ी और स्पेस मिल गई ऐसी चीज़ रखने के लिए जो मैं डेली फ्रिक्वेंटली यूज़ करती हूँ किचन में काम करते समय। जैसे मैंने यहाँ सीजर वाला स्टैंड रख दिया है, ये मैंने पहले कैबिनेट में रखा था, अब मैंने यहाँ रख लिया है बाहर, ताकि मुझे आसानी से फटाफट, मुझे क्या कोई और भी किचन में आए उससे भी मिल जाए। इसके बाजू में एक और स्पेस मुझे मिली है, तो वहाँ मैं छोटी मोटी चीज़ें जो किचन में होती है वो रख देती हूँ। जैसे बच्चों की दवाई के जो ढक्कन होते हैं बॉटल के, वो रख दिया है। और नीचे भी स्पेस है, तो यहाँ ये मेरा जर्मिनेशन जो बॉक्स है सीताफल के बीज जो जर्मिनेट किए थे मैंने, वैसे चीकू के भी किए हैं, तो आप भी करें फ्रेंड्स, चीकू खाएं उसके बीज को भी जर्मिनेट करें। इस बॉक्स को मुझे रोज़ या दो दिन में देखना पड़ता है, तो मैंने इसे नीचे रख दिया। साथ ही में आप बच्चों के टिफिन्स है, कोई ऐसा डब्बा है जो रेगुलरली आपको चाहिए वो आप नीचे रख सकते हैं। तो वर्टिकल स्पेस हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं और इसे हटा के तुरंत साफ भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप space management करें। कैसी लगी टिप कमेंट करें।
अगली जो टिप है वो भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। देखिए छोटी छोटी दिक्कतें हमारे घर में किचन में आती रहती है, बट उसका सोल्यूशन भी हमारे घर किचन के इंग्रेडिएंट के साथ ही हम कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ टूथपेस्ट और बर्तन धोने वाला लिक्विड, ये दोनों को मिक्स करके एक बहुत ही दमदार सोल्यूशन बना दिया है। इससे हम क्या साफ़ करेंगे, क्या आप गेस कर सकते हैं? जल्दी कमेंट में लिखते जाइए आप। और इसे मिक्स कर लिया, थोड़ा सा इसमें पानी डाल के इसका कंसिस्टेंसी को थोड़ा एडजस्ट करूँगी, थोड़ा सा लिक्विड ही बनाऊँगी। ये दमदार सोल्यूशन से हम ऐसी चीज़ साफ़ करेंगे जो हर घर में मौजूद होती है। मैं बात कर रही हूँ हमारे फ्रिज के और उसके रबर की। रबर को अगर आप थोड़ा सा इस तरह से खोल के देखेंगे, आप देखेंगे इसमें ब्लैक ब्लैक सा है। ये फंगस होता है फ्रेंड्स, क्योंकि फ्रिज में काफ़ी मॉइस्चर होता है तो फंगस डेवलप हो जाता है, स्पेशली बारिश के टाइम पे ज़रूर आप चेक करें। तो मैंने इसे डीप क्लीन करने का एक बहुत ही बढ़िया वीडियो बताया था, पूरा रबर निकाल के, वो तो आपने बहुत पसंद किया, लास्ट ईयर मैंने शेयर किया था। बट आज मैं आपको इंस्टेंट क्लीनिंग करना बताऊंगी। इसके लिए आपको फ्रिज भी बंद करना नहीं पड़ेगा और ये एक मिनट के अंदर साफ हो जाएगा। तो टूथब्रश ले ले, इसमें ये सोल्यूशन लगा ले और अच्छी तरह से आप अप्लाई कर ले। एक मिनट भी नहीं लगेगा फ्रेंड्स, आपके सामने करके बता रही हूँ, एकदम अच्छी तरह से क्लीन हो जाता है। महीने में एक बार करेंगे ना आपकी फ्रिज का रबर, आपको कभी एकदम डीप क्लीन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना अच्छी तरह से साफ होता है। ये देखिए मैंने बस इसको घिस लिया है और ब्रश की हालत देखिए कितना कालापन इसमें आया है। इसको वॉश कर लेती हूँ और फिर से मैं डायरेक्ट ब्रश को ही यूज़ कर रही हूँ। अभी मैंने कोई सोल्यूशन नहीं लिया, एक ही बार आपको सोल्यूशन लगाना है। अब मैंने घिस लिया है। अब मैं यहाँ टिश्यू पेपर से आपको साफ़ करके बता रही हूँ। आप कोई पुराना कपड़ा या न्यूज़पेपर से भी साफ़ कर सकते हैं। देखिए कितनी गंदगी निकली है। अच्छी तरह से आप इसको क्लीन कर लें, कोई पानी वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से बिना पानी के, बिना फ्रिज को बंद किए सिर्फ एक मिनट के अंदर फ्रिज का जो रबर है वो आप साफ़ कर सकते हैं महीने में एक बार। कैसी लगी ये टिप, इसके लिए कमेंट करें और दूसरों को शेयर करें। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की अमेजिंग टिप? कुछ नया सीखा कि नहीं और कौन सी टिप आपको पसंद आई, इसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा। और आगे आप मेरे चैनल पे कौन सी टिप या रेसिपी देखना चाहते हैं इसके लिए भी कमेंट करिए। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.